Hello class 10th Bihar board के स्टूडेंट्स, जी हाँ आप सही सुन रहे हैं। पहले जो है सीबीएसई का वीडियोज अपलोड होता था, लेकिन अब से मैं डिसाइड किया हूं कि बिहार बोर्ड का भी वीडियोज जितना भी है चैप्टर्स साइंस में, एसएसटी में, वो सारा जो है इस चैनल पे अपलोड किया जाएगा। तो अब आपके लिए भी खुशखबरी है और अपने मित्रगण को बताएं जो क्लास टेंथ में है। अभी अभी तो क्लास टेंथ का ही मैं बात कर रहा हूं, अभी बिहार बोर्ड क्लास ट्वेल्थ का अभी हम स्टार्ट नहीं कर रहे हैं। अभी बस ये खुशखबरी सिर्फ टेंथ वालों के लिए है, बिहार बोर्ड के लिए। चूँकि मैं अगर बात करूं तो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ, नाइन्थ ये सबको मैं सीबीएसई में पढ़ा रहा हूं, एलेवेंथ ट्वेल्थ को। लेकिन अभी जो हूं मैं सिर्फ और सिर्फ अभी अभी अकेला हूं, तो जानते ही हो आपकी वो सारे चीज़ों को मैनेज करना कितना मुश्किल होता है। इसीलिए अभी आपके लिए जो खुशखबरी मैं दे रहा हूं, बस इतना ही दे रहा हूं कि अभी यहाँ पर क्लास टेंथ का वीडियो आज से जो है अपलोड होगा बिहार बोर्ड का। सीबीएसई का तो मैं कर ही रहा हूँ, नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ वो सब तो हो ही रहा है, उसके लिए कोई टेंशन है नहीं। लेकिन अभी बिहार बोर्ड के लिए मैं बात करूं तो बिहार बोर्ड का जो चैप्टर्स है वो अपलोड होगा अब से, यानी आज से, ठीक है। तो आप लोग खुश हो जाए, अपने मित्रगण को बताएं ये बात जरूर, ठीक है। तो आप जैसा कि आप जानते ही होंगे कि मेरा नाम है विजेता आनंद और आप देख रहे हैं आपका प्यारा सा चैनल Eklavya Vatika, ठीक है, आप ही का चैनल है, ठीक है। तो आज मैं बिहार बोर्ड वाले स्टूडेंट्स के लिए एक चैप्टर लाया हूं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। वो क्या है भाई? रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, यानी रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण ये चैप्टर है। केमिस्ट्री का ये पहला चैप्टर है। अगर एनसीईआरटी के हिसाब से देखें तो वो पहला चैप्टर है, ठीक है। तो देखिए ये जो चैप्टर है बहुत महत्वपूर्ण है, जैसा कि आप जानते ही है, I think आप पढ़ चुके होंगे इस चैप्टर को, ठीक है। लेकिन आज हम फिर से इस चैप्टर को बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ाएंगे, चूंकि आज जो क्लास होगा छोटा छोटा वीडियो लाएंगे आपके लिए, ठीक है। ज़्यादा बड़ा लाएंगे तो वो भी प्रॉब्लम है, एक साथ आप देखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। सभी बच्चे का बात नहीं कर रहा हूँ, कुछ पढ़ने वाले बच्चे होते हैं जिनको जुनून होता है कुछ कर गुजरने का, कुछ कर जाने का, तो वो तो अगर पाँच घंटा का भी वीडियो है तो वो रेगुलर देखेंगे ही देखेंगे। लेकिन जो एवरेज स्टूडेंट हैं जिनको बैठकर पढ़ने में, यानी बैठने में उतना ज़्यादा कह कह लो तो आप उतना एक्सपीरियंस नहीं है, ठीक है, तो उतना देर वो नहीं पढ़ पाते हैं, तो उनके लिए तो वो बड़ा बड़ा वीडियो है नहीं। तो छोटा वीडियोज अपलोड अपलोड कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, तो टेंशन नहीं लेना है बिल्कुल भी। अब यहाँ पर बिहार बोर्ड का भी वीडियो अपलोड होगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे ने कमेंट किया, तो उस कमेंट के डिमांड पर बिहार बोर्ड के लिए भी ये खुशखबरी है। अपने दोस्तों को जरूर बताइए बात, ठीक है।
तो ये जो चैप्टर है बहुत इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं आप पढ़ रखे होंगे स्कूल में, चाहे आप जहाँ भी कोचिंग कर रहे हैं वहाँ आपने ये चैप्टर को पढ़ रखा होगा। लेकिन आप जानते हैं विजेता सर पढ़ाएंगे तो कुछ अलग ढंग से ही पढ़ाएंगे, ठीक है। नहीं, <laughs> अपना आप का बड़ाई नहीं करना है, आप पढ़ोगे तभी आप अपना खुद से बड़ाई करना, अपने मुंह में या मिट्ठू जो है नहीं बनना चाहिए। I am really sorry. चलिए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा बात ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। ये क्या है, रासायनिक अभिक्रिया होता क्या है। वैसे चैप्टर का नाम है रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। अगर कहीं भी हिंदी लिखा हुआ आपको गलत हो जाए तो I am really sorry, क्योंकि हिंदी उतना ज़्यादा मतलब कहीं कहीं पे मिस्टेक हो जाता है, तो उसके लिए कोई प्रॉब्लम है नहीं। तो देखिए क्या है रासायनिक अभिक्रिया, समझिएगा। इंग्लिश में इसी चीज़ को केमिकल रिएक्शन बोलते हैं। बच्चों फिर से मेरे साथ बोलिएगा, केमिकल रिएक्शन इंग्लिश में बोला जाता है, उसको हिंदी में बात करें तो रासायनिक अभिक्रिया बोला जाता है। है रासायनिक अभिक्रिया पहले समझ लेते हैं। हमारे चारों ओर जो है ना, अगर मैं बात करूं तो रासायनिक अभिक्रिया हो रही है, हो रही है, समझ रहे हैं। अभी हमारे चारों ओर रासायनिक अभिक्रिया हो रही है। आप सुबह में उठकर ब्रश जो करते हो, ई, आ, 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 तो वो भी एक रासायनिक अभिक्रिया ही होता है। चैप्टर टू यानी अम्ल, भस्म एवं लवण, ये एक चैप्टर है, एसिड बेस एंड सॉल्ट बोलते हैं जिसको, वो चैप्टर टू है। इसके बाद वही चैप्टर आने वाला है। तो वो चैप्टर में आप एक रिएक्शन के बारे में पढ़ोगे, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, उसको हिंदी में बोलते हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया, यानी उसको न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन को हिंदी में उदासीनीकरण अभिक्रिया बोलते हैं। तो होता क्या है कि जब हम सुबह में उठकर आ ऊ आ करते हैं ब्रश, तो क्या होता है कि हमारे माउथ में, हमारे मुंह में बैक्टीरिया अटैक करने लगता है। हम जो भी रात में खाना खाते हैं, वो जो फूड होता है, वो जो खाना होता है, वो जो है बैक्टीरिया जो है उस पर अटैक करके उसको शुगर में कन्वर्ट, यानी वो जो शुगर रहता है सुक्रोज, उसको सुक्रोज ही बोलते हैं, वो कन्वर्ट हो जाता है। पता है बच्चों किस चीज़ में? वो एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, अम्ल में कन्वर्ट हो जाता है, अम्ल में बदल जाता है। अब वो अम्ल जो है धीरे धीरे हमारे दांत को खराब करने लगता है। तो उस स्थिति में हम पेस्ट लगा के, ब्रश में पेस्ट लगा के ऐसे ऐसे आ, आ, ऐसे ऐसे आ, ऐसे ऐसे करते हैं, जिससे क्या होती है कि वो पेस्ट का जो है ना क्षारीय गुण है, क्षारीय नेचर होता है, क्षारीय यानी बेसिक नेचर होता है, क्षारीय गुण। और हमारे माउथ में बैक्टीरिया क्या चीज उत्पन्न कर दिया, तो वो एसिड कर दिया, यानी अम्ल कर दिया। अब क्षार और अम्ल आपस में अभिक्रिया करता है तो वो बनाता है लवण एवं जल। तो यहाँ पर ये क्या है कि वो एसिड का प्रभाव यानी अम्ल का प्रभाव और क्षार का प्रभाव दोनों क्या है, एक दूसरे को कैंसल कर दिया। तो ये भी एक रासायनिक अभिक्रिया होती है, ठीक है। तो वहाँ पर जो है हमारा दांत जो होता था, मतलब ब्रश करने के बाद वो खराब नहीं होता।
तो ये भी एक केमिकल रिएक्शन है, रासायनिक अभिक्रिया। चारों तरफ देख लो वो सारा रासायनिक अभिक्रिया हमारे आसपास में हो रहा है। जैसे फलों का पकना भी एक रासायनिक अभिक्रिया है। तो अब रासायनिक अभिक्रिया देख रहे हैं कि हमारे चारों ओर हो तो रही है, हमारे चारों ओर रासायनिक अभिक्रिया हो तो रही है, लेकिन बच्चों बात आती है कि भाई कहते किसको है रासायनिक अभिक्रिया। देखिए, यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें नए पदार्थ का निर्माण नए गुण के साथ होता है। समझिएगा बात को, यानी रासायनिक अभिक्रिया एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें नए पदार्थ का निर्माण नए गुण के साथ होता है बच्चों। हाँ यस, जैसे हम एग्जाम्पल के तौर पर देखें, अगर आपके दिमाग में ये बात ना घुसी हो तो मैं एक्सप्लेन कर दे रहा हूं, मैं एकदम विस्तार से बता रहा हूं। मैं कोशिश कर रहा हूं ज्यादा से ज्यादा हिंदी बोलने का आपके सामने, इंग्लिश का बिल्कुल भी उपयोग ना करने का, ठीक है। मैं पूरा अपना अपना भर जितना कोशिश है मैं कर रहा हूं, ठीक है। अब क्या है, जैसे पहला है ऑक्सीजन के उपस्थिति में, अनुपस्थिति में, यानी अनुपस्थिति नहीं होगा उपस्थिति होगा, ठीक है। यहाँ पे प्रेजेंट लिख दो, यहाँ पे गलती से लिखा गया, लिख दो, या प्रेजेंस यानी उपस्थिति, यानी एग्जाम्पल देखिएगा, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में यानी ऑक्सीजन के उपस्थिति में अगर मैग्नीशियम को अगर हम जलाते हैं, यह भी एक प्रकार का रासायनिक अभिक्रिया ही होता है। टेंशन नहीं लेना, आप पहले बोले ना आपको टेंशन मत लीजिए, हम है ना समझाने के लिए पूरा चीज समझाएंगे। पहले उदाहरण तो देख लीजिए, एग्जाम्पल देख लीजिए, उसके बाद नहीं समझ में आए तो फिर हमको बताइएगा, समझ में एक एक बात आएगा आपको, टेंशन काहे ले लेते हैं, विजेता सर से पढ़ रहे हैं आप, समझ रहे हैं ना। दूसरा देखिए, फलों का पकना भी, पकना पकना पकोना पकना <laughs> पकना भी एक रासायनिक अभिक्रिया होता है। भोजन का पचना भी एक रासायनिक अभिक्रिया होता है बच्चों, डाइजेशन ऑफ फूड वो भी एक रासायनिक अभिक्रिया होता है। अब जैसे यहां पर एक इक्वेशन लिखा है, केमिकल इक्वेशन, यानी रासायनिक समीकरण यहां पर लिखा हुआ है। अब कुछ लोग कमेंट करेंगे सर अभी ये क्या एम जी ओ टू लिख दिए आपने, इसका भौतिक अवस्था भी नहीं लिखे हैं, यानी फिजिकल स्टेट भी नहीं लिखे हैं कि भाई ये सॉलिड में होगा लिक्विड, अभी अभी जरूरत नहीं है। वैसे तो मैं यहाँ पर बैलेंस कर दिया हूँ, बैलेंस करने की भी जरूरत नहीं थी क्योंकि हमने अभी रासायनिक समीकरण पढ़ा ही नहीं, तो इसको बैलेंस करने का बात कहाँ से आ जाता है, ठीक है। लेकिन फिर भी समझाने के लिए मैं यहाँ पे लिया हूं। या हमने हमने क्या किया कि मैग्नीशियम को जला रहे हैं, तो मैग्नीशियम का सिंबल Mg होता है और उसको ऑक्सीजन के प्रेजेंट में जला रहे हैं, ऑक्सीजन की उपस्थिति में जला। अरे भाई आप जान लो, कोई भी चीज को अगर हम जलाते हैं तो ऑक्सीजन में ही ना जलाते हैं, हम वायु क्या कहते हैं वहां हमारा यूनिवर्स में जाके जलाते हैं, अंतरिक्ष में जाके थोड़ी ना जलाते हैं। जलाएंगे तो हमारे धरती पर ही जलाएंगे। धरती पर क्या है, ऑक्सीजन।
तो हमारे, हमारा जो मैग्नीशियम है वो ऑक्सीजन के प्रेजेंट में बर्न होता है, जलता है, तो ये मैग्नीशियम ऑक्साइड हम लोगों को बना के देता है। तो ये एक रासायनिक अभिक्रिया है जिसमें अगर हम बात करें, जैसे एक और रिएक्शन यहाँ पे ले लिया है, एक और रासायनिक अभिक्रिया लेके आपको समझा रहे हैं, और उसका एक केमिकल इक्वेशन लिखा गया है, यानी रासायनिक समीकरण यहाँ पे लिखा गया है। क्या है? H two plus O two, ये दोनों अभिक्रिया करके हमको एच टू ओ बना के देगा, जल बना के देगा। ठीक है, समझिएगा मेरी बातों को कि ये जो H2 था ना, H2, चलिए मैं इसका भौतिक अवस्था लिख देता हूं। ये गैस में होता है, ये ऑक्सीजन भी गैस में पाया जाता है और H2O liquid में पाया जाता है। ये लिक्विड बोले तो द्रव अवस्था में, मैग्नीशियम सॉलिड अवस्था यानी ठोस अवस्था में, ऑक्सीजन जो है गैसियस में यानी गैस में पाया जाता है, और मैग्नीशियम ऑक्साइड जो है सॉलिड यानी ठोस अवस्था में पाया जाता है बच्चों। ठीक है, तो देखिए मैग्नीशियम यानी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन आपस में अभिक्रिया किया, संयोग किया, मिला, और अभिक्रिया के बाद बना के दिया जल, बना के दिया क्या? जल। तो देखिए ये जो H2 था ये पहले किस अवस्था में था? ये पहले गैस में था, गैस में था। अब देखिए रिएक्शन जब हुआ है, अभिक्रिया जब हुआ है, उसके बाद H2O बना लिया। अब देखिए पहले गैस में था, अब यहाँ पे L यानी लिक्विड में बन गया, द्रव अवस्था में बन गया। तो पहले कुछ और था और अभी कुछ और हो गया। तो यही तो है रासायनिक अभिक्रिया। समझिए यह बात को, यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें नए पदार्थ का निर्माण होता है। देखिए यह जो पदार्थ था, यह जो चीज था, अब रासायनिक अभिक्रिया के बाद देखिए एक नया चीज बन गया है। तो जब भी नया पदार्थ नए गुण के साथ बन जाए तो उसी को तो रासायनिक अभिक्रिया बोलते हैं। आप कहिएगा नया गुण कैसे? अब भाई ये जो H2 था इसका गुण क्या था? ये गैस में था, और भी बहुत तरह का गुण इस यहाँ पे था, लेकिन यहाँ जो बना बच्चों इसका गुण तो पूरा अलग हो गया। ये पहले गैस में था, अब ये लिक्विड में हो गया। इसका अपना बहुत सारा गुण होगा कुछ अलग, अब वाटर का कुछ अलग गुण होता है। तो बहुत सारा चीज यहाँ पर देख रहे हैं आप, यानी यही तो रासायनिक अभिक्रिया होता है ना बच्चों। समझ में आया कि यह एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें नए पदार्थ का निर्माण नए गुण के साथ होता है। यहां भी देखिए मैग्नीशियम पहले ठोस अवस्था में था, ऑक्सीजन के साथ मिलके सॉलिड में बना दिया यानी ठोस में बना दिया। इसका गुण, इसका गुण कुछ अलग था और अभिक्रिया के बाद जो चीज नया चीज बना है उसका गुण पूरा अलग है भाई। मैग्नीशियम एक धातु होता है और मैग्नीशियम ऑक्साइड एक सब्सटेंस होता है, पदार्थ होता है जिसमें ऑक्सीजन भी ऐड होता है। तो ये बात होती है, दोनों का गुण अलग होता है। तो यही रासायनिक अभिक्रिया होती है। अब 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 समझिए, अभी बैलेंस वैलेंस करना अभी नहीं सिखा रहे हैं, जब रासायनिक समीकरण पढ़ाएंगे तो वहां पर बैलेंसिंग करने का काम सिखाएंगे, यानी संतुलित करने का दोनों तरफ। अभी जो जो समझा रहे हैं वो समझते चलिए।
यहां पर जो देख रहे हैं Mg और O2 ये आपस में संयोग किया है, तो इस तीर का जो ये पिछला वाला भाग है इसको अभिकारक बोलते हैं। ध्यान से सुनिएगा, अभिकारक, हिंदी में अभिकारक बोलते हैं, इंग्लिश में रिएक्टेंट बोलते हैं, रिएक्टेंट। अगर मैं आप लोगों को लग रहा है कि मैं अगर स्लो पढ़ा रहा हूँ, धीमा पढ़ा रहा हूँ, तो यूट्यूब में एक ऑप्शन आता है दुगुना स्पीड में देखने का, तो वो टिप लीजिए, खड़ा अभिकारक मतलब तेजी से चलेंगे तो आपको जो है एकदम तेजी से चलेंगे तो आपको अच्छा लगेगा। यहाँ पर तो बहुत तरह के स्टूडेंट होते हैं, कोई बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट स्टूडेंट देख रहा होता है, कोई एवरेज देख रहा होता है, कोई पूरा एकदम लो वाला स्टूडेंट होता है, तो उसको तो मैं स्लो ही पढ़ाऊंगा, एकदम एक एक चीज़ क्लियर करके पढ़ाऊंगा। तो जो इंटेलिजेंट स्टूडेंट है वो एकदम इंटू टू स्पीड में मेरे को चलाए, ठीक है। तो जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले रहा है बच्चों उसको अभिकारक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अभिकारक। अब ये यहाँ पर हमने दो कहा दिया, तो ये बैलेंसिंग करने के लिए दिया। बहुत सारे स्टूडेंट्स या बहुत सारे पर्सन्स जो है वो कमेंट कर देते हैं, ये तो सर जी आपने गलती लिख दिया, आपको तो आता नहीं कुछ, नल्ले हो सर आप। तो इसके लिए मैं यहाँ पर बैलेंस कर दिया हूँ। वैसे तो उनका कोई प्रभाव नहीं है, लेकिन यहाँ पे कर दिया हूँ। बहुत सारे बच्चे, बच्चे तो नहीं करते, लेकिन बहुत सारे आदमी जो है वो कमेंट कर देते हैं, तो हमको बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। अब क्या पचास एक सौ आदमी कमेंट करेगा तो मैं एक सौ आदमी को जवाब देते रहूँगा, भाई यहाँ पे अभी मैंने रासायनिक समीकरण नहीं समझाया है तो मैं ये कैसे अभी लिख दूं, तो वो मूर्खतापन है। ये, ये जो सवाल उठाते वो व्यक्ति मूर्ख हुए, पूरा तरह से मूर्ख है। पहले आप पढ़ के आइए तब यहाँ पे क्लेम कीजिए। तो ये तीर के पीछे जो है ये अभिकारक है, और जो रिएक्शन के बाद में बना उसको प्रतिफल बोलते हैं। इस साइड जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं अभिकारक, जो रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप बाद में जो बनते हैं उसको प्रतिफल बोला जाता है। समझ में आया? जैसे इसको डिफाइन भी किया है, अभिकारक क्या होता है? वह पदार्थ, यानी अभिकारक वह पदार्थ होता है जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है। यानी ये दोनों क्या कर रहे हैं? रासायनिक अभिक्रिया में भाग ही तो ले रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं, भाग ले रहे हैं, तो उसी को अभिकारक बोलते हैं। इंग्लिश में उसको रिएक्टेंट बोला जाता है। अगर मैं पूछूं इस अभिक्रिया के लिए अभिकारक कौन है, यानी इस अभिक्रिया के लिए अभिकारक कौन है, तो Mg और O2 अभिकारक है। चलिए अब आगे, इस अभिक्रिया के लिए अभिकारक पूछे तो H2 और O2 अभिकारक है। समझ में आ रहा बच्चों? यस। अगर मैं प्रतिफल का बात करूं तो प्रतिफल को इंग्लिश में प्रोडक्ट बोलते हैं। अब क्या होता है भाई, कहते किसको है, वह पदार्थ जो रासायनिक अभिक्रिया के बाद में बनता है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे देखिए H2O बना, ये प्रतिफल है, ये बाद में बना, ये MgO magnesium oxide, ये प्रतिफल है। तो ये अच्छा, अभिक्रिया, अभिकारक और प्रतिफल। समझ में आया बच्चों? तो हम आपके लिए नेक्स्ट टॉपिक लेके आ गए हैं बच्चों, जहां हम लोग देखने वाले हैं रासायनिक अभिक्रिया के लक्षण। पिछले क्लास में रासायनिक अभिक्रिया हो गया था, क्या होता था रासायनिक अभिक्रिया वो भी पता चल गया था, लेकिन अब रासायनिक अभिक्रिया का लक्षण क्या होगा भाई, कैसे जानेंगे कि हम यहाँ पे रासायनिक अभिक्रिया हो रहा है, तो वो आज हम लोग इस क्लास में देखने वाले हैं। एकदम मस्ती में बैठे रहिए, सब कुछ क्लियर होने वाला है। तो देखिए रासायनिक अभिक्रिया का कुछ लक्षण होता है। अगर वो सारा चीज हो गया ना, कहीं पर आपको दिख गया ये सारा चीज, ये सारा चीज में से एक भी चीज अगर दिख गया तो समझ लीजिए बच्चों कि वहां पर रासायनिक अभिक्रिया हुआ है। जी बच्चों, जहां पर इन सारे चीज में से एक भी चीज आपको नजर आ जाए तो समझ जाइए बच्चों कि वहां पर रासायनिक अभिक्रिया हुआ है बच्चों जी। तो आइए शुरू करते हैं हम लोग, ठीक है। पहला क्या है, रंग में परिवर्तन। कहीं पर अगर रंग में परिवर्तन हो जाए तो वो समझ लीजिए यह जो है लक्षण होता है रासायनिक अभिक्रिया का, तो वहां जो है रासायनिक अभिक्रिया जरूर हुआ होगा। गैस में, गैस का उत्सर्जन, गैस का उत्सर्जन यानी गैस की उत्पत्ति होगी कहीं से, वो भी एक रासायनिक अभिक्रिया का लक्षण होता है बच्चों। अभी टेंशन न लीजिए, बारी बारी से हम सबको डिटेल में देखने वाले हैं, सब्र रखिए। और हम लोग बहुत पहले ये उदाहरण जानते ही है ना कि सब्र का फल मीठा होता है, तो मीठा मीठा सब कुछ मिलेगा, टेंशन न लेना है। अगला है तापमान में बदलाव। कहीं का तापमान कुछ और था और उसके बाद जो है तापमान थोड़ा बढ़ गया या घट गया, तापमान में वृद्धि हुई या घटोतरी हुई, बढ़ोतरी हुई या घटोतरी हुई, तो समझ लीजिए वहां पर रासायनिक अभिक्रिया हुआ है। आगे अवक्षेप का बनना, अगर कहीं पर अवक्षेप बन जाए तो वो भी एक रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण है, आ, मतलब लक्षण है। अब अवक्षेप क्या होता है बच्चों, तो याद रख लीजिए कि अवक्षेप एक सॉलिड चीज है, एक ठोस चीज है, जो वो सॉल्यूशन में, वो जो विलयन में वो घुल नहीं सकता, वह एक ठोस अवस्था होता है जो उस विलयन में घुल नहीं सकता, जो किसी भी सॉल्यूशन में, अ, सॉल्यूबल नहीं होता है, वही जो होता है अवक्षेप होता है। आगे डिटेल से देखेंगे, बस अभी बता दिए बाबू ये होता है क्या है। अगला देखिए अवस्था में बदलाव, अगर अवस्था में भी बदलाव हो जाए तो समझ लीजिए बच्चों कि वहां भी रासायनिक अभिक्रिया हुआ है। ये पांचों चीज समझ में आया ना, पांचों में से एक भी चीज आपको दिख गया कहीं पर भी तो समझ जाइए वहां पर रासायनिक अभिक्रिया हुआ है। तो समझिए पहला बात है रंग में परिवर्तन उदाहरण सहित, क्योंकि ये सब रिएक्शंस वगैरह आपको बुक में दिया नहीं होगा, मतलब ये दिया होगा कि रंग में परिवर्तन एक रासायनिक अभिक्रिया का लक्षण है, ये गैस में उत-, गैस का उत्सर्जन एक रासायनिक अभिक्रिया का लक्षण है, तापमान में बदलाव एक रासायनिक अभिक्रिया का लक्षण है, लेकिन एग्जाम्पल सहित आपको नहीं समझाया होगा। तो हम पूरा एग्जाम्पल सहित समझाएंगे, ये सारा चीज़ आपको बुक में नहीं मिलेगा, तो मेरे साथ बने रहिए बाबू।
तो देखिए पहला है रंग में परिवर्तन। अगर कहीं रंग में परिवर्तन हो जाए ना बच्चों, तो वो भी एक प्रकार का रासायनिक अभिक्रिया का लक्षण होता है, यानी गुण होता है बच्चों। जैसे देखिए ये C U S O four copper sulphate बाबू, इसका कलर जानते हैं? इसका कलर होता है ब्लू। याद रखिएगा, याद रखिएगा, ये चीज़ याद रखना ही पड़ेगा। पूछता है, मतलब ऑब्जेक्टिव में पूछ देगा कि कॉपर सल्फेट जो होता है C U S O four, उसका कलर कैसा होता है, तो उसका कलर ब्लू होता है, नीला कलर का, नीला। और उसका रिएक्शन एफ ई यानी आयरन के साथ हो गया, लोहा के साथ। तो रिएक्शन के बाद क्या होता है कि एफ ई जो है, ये देखिए एफ ई जो है एस ओ फोर के साथ मिल जाता है और सी यू को बाहर धकेल देता है। चूंकि ये एक प्रकार का विस्थापन अभिक्रिया है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, लेकिन अभी तो हम वहाँ तक पहुँचे नहीं है ना बच्चों, तो अभी हम इसको डिटेल में नहीं देखेंगे, बस इतना देख लेंगे कि यहाँ पर एफ ई है, यहाँ पे C U S O four है, इसका कलर ब्लू होता है यानी नीला होता है। अब ये जैसे ही इसके साथ रिएक्शन किया, अभिक्रिया किया, तो F E S O four बन गया और इसका जो कलर होता है इसका हल्का हरा रंग का होता है, हल्का हरा। यहाँ पर देखिए पहले ब्लू था, यहाँ पर हल्का हरा हो गया। तो कहने का मतलब यहाँ पर रंग में परिवर्तन तो हुआ है ना बच्चों। अब रंग में परिवर्तन एक प्रकार का रासायनिक अभिक्रिया का लक्षण होता है। तो यहाँ पर हम कह लेंगे कि अरे भैया यहाँ पर रासायनिक अभिक्रिया हुआ है। समझ में आया बच्चों, संपट पड़ी बात, I think yes. तो कहीं पर भी अगर रंग में परिवर्तन आ जाए तो वह एक प्रकार का रासायनिक अभिक्रिया है। तो ये भी एक रासायनिक अभिक्रिया ही है बच्चों। दूसरा है गैस का उत्सर्जन। कहीं से आपको गैस निकलता हुआ नजर आए तो वो भी एक प्रकार का रासायनिक अभिक्रिया का लक्षण होता है। जैसे देखिए यहाँ पे मैंने दो एग्जाम्पल लिए, लेने का तो मैं पूरा बोर्ड भर सकता हूँ, लेकिन वो अभी आपके आ, काम का होगा नहीं। तो फिर जानते हैं ना, अभी आपको वैसे भी अभी एग्जाम का भी दो चार पाँच महीना ही बचा हुआ है, आप जानते हैं अभी अच्छे से तैयारी करना है, तो जो आपके यूजफुल होगा, जो आपके उपयोग का चीज़ होगा, वही चीज़ मैं बताऊंगा, ठीक है बच्चों। तो देखिए ये क्या है, N A H C O three, इसको सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या सोडियम बाइकार्बोनेट बोलते हैं, इसको बेकिंग सोडा भी बोलते हैं बच्चों। तो इसका रिएक्शन एच सी एल यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ हो जाता है। देखिए मैं पूरा कोशिश कर रहा हूँ हिंदी में बोलने का, ठीक है। अब ये रिएक्शन के बाद होता क्या है कि बहुत सारा इसमें प्रोसेस होता है, उससे रिएक्शन कैसे हुआ वो सारा मैं डिटेल से बताऊंगा, अभी नहीं, अभी बस पॉइंट को समझिए मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। ये दोनों रिएक्शन करेगा, रिएक्शन के बाद देखिए यहाँ पर एक गैस की उत्पत्ति होती है, C O two gas. C O two gas क्या होता है, बनता है, निकलता है, उत्सर्जन होता है। इस अभिक्रिया में सी ओ टू गैस निकला है, तो हम बताएं ना, कहीं से भी कोई तरह का गैस निकल जाए तो समझ जाइए वो एक रासायनिक अभिक्रिया का लक्षण होता है। तो यहाँ पर रासायनिक अभिक्रिया हुआ है कि नहीं बच्चों, बताइए मेरे साथ, हुआ है ना? वेरी गुड बच्चों। अगला देखिए, अगला है एन ए ओ एच का रिएक्शन जिंक के साथ हुआ है। जिंक ये सोडियम हाइड्रोक्साइड है, यह एक क्षार होता है, मैं बताऊंगा इसके बारे में।
अब क्या है ना, ये रिएक्शन करेगा जिंक के साथ तो बनाएगा N A two Z N O two, इसको बोलते हैं सोडियम जिंकेट। याद रखिएगा, इसको क्या बोलते हैं, सोडियम जिंकेट। लिख लीजिएगा, कॉपी में भी लिखिए लीजिए तो बेहतर होगा। इसको बोलते हैं सोडियम जिंकेट। अब ये रिएक्शन करने के बाद, मतलब जिंक और सोडियम हाइड्रोक्साइड रिएक्शन करने के बाद सोडियम जिंकेट बनाता है और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व करता है, निकालता है, उत्पत्ति होता है। तो यहाँ पर गैस निकल रहा है ना, हमने बताया ना कि जहाँ से गैस निकले वो भी एक रासायनिक अभिक्रिया का लक्षण होता है बच्चों। संपट परिबात। अब नेक्स्ट समझते हैं तापमान में बदलाव वाला, अवक्षेप वाला और अवस्था में बदलाव वाला। पहले इसको कॉपी कर लीजिए आप बच्चों। तो अब नेक्स्ट देखिए बच्चों क्या है, अगला है तापमान में बदलाव। अगर कहीं पर तापमान में भी बदलाव आ जाए तो समझ लीजिए वो भी एक रासायनिक अभिक्रिया का गुण होता है। तो जहां भी तापमान में वृद्धि हो जाए या घटोत्तरी हो जाए तो समझ जाइए भाई रासायनिक अभिक्रिया हुआ है। यस, देखिए क्या है, तो वही बात बताया मैंने। अब इसका एग्जाम्पल समझिए, जैसे कैल्शियम ऑक्साइड, चूना देखें, अभी दिवाली का समय है तो अभी घर में पुताई जो होगी ना, तो चूना को नाद में डाल दिया जाएगा, उसमें पानी मिला दिया जाएगा, तो ये रिएक्शन हाईली एक्सोथर्मिक यानी उष्माक्षेपी अभिक्रिया होता है, बहुत अत्यधिक उष्मा क्षेपी अभिक्रिया होता है, हाईली एक्सोथर्मिक, यानी इस अभिक्रिया में बहुत ज़्यादा उष्मा निकलता है। देखे ही होंगे कि नाद में जैसे ही चूना डालते हैं, उसमें पानी डालते हैं, उसको खौलने लगता है, बहुत ज़्यादा एकदम हीट निकलने लगता है, उष्मा निकलने लगता है। तो वो क्या है, उष्माक्षेपी अभिक्रिया, बहुत ज़्यादा उष्मा निकलता है। उष्मा शोषी अभिक्रिया, उष्माक्षेपी अभिक्रिया क्या होता है बहुत अच्छे से डिटेल में देखेंगे, आगे देखेंगे, ठीक है। अभी ये समझ लीजिए। तो ये देखिए सी ए ओ चूना होता है, कैल्शियम ऑक्साइड, इसका रिएक्शन वाटर के साथ यानी एच टू ओ जल के साथ किए तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना, ठीक है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड चूना, चूना जल उसको बोलते हैं, लाइम वाटर। और इसके साथ साथ ये उष्मा हमको बहुत देता है, उष्मा देता है। तो यहाँ पर इस अभिक्रिया में क्या हो रहा है, पहले तो इसमें तापमान तो कम ही होगा, अब देखिए रिएक्शन के बाद उष्मा निकल रहा है, बहुत ज़्यादा तापमान बढ़ गया होगा। इसी के लिए जहाँ भी तापमान में बदलाव हो जाए तो समझ जाइए वो एक रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण होता है बच्चों। नेक्स्ट देखिए अवक्षेप का बनना। तो अवक्षेप अगर बनेगा किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में तो समझ जाइए वो भी एक रासायनिक अभिक्रिया का गुण होता है। तो अवक्षेप होता क्या है, तो अवक्षेप हम अभी जस्ट बताए कि अवक्षेप एक ठोस पदार्थ होता है जो किसी भी विलयन में घुल नहीं सकता है, किसी भी सॉल्यूशन में, किसी भी विलयन में घुल नहीं सकता है, ठीक है। तो वही अवक्षेप होता है। जैसे हम एक रिएक्शन लिया, अच्छा आप, आप लोग कहेंगे इसका भौतिक अवस्था लिखने के लिए, तो अभी लिखना नहीं है क्योंकि अभी हमने केमिकल इक्वेशन यानी रासायनिक समीकरण के बारे में नहीं ना पढ़े हैं बच्चों, तो कैसे हम इसको भौतिक अवस्था लिखें, अभी नहीं लिखेंगे, ठीक है। अभी बस समझाने के लिए बता रहे हैं बाबू, वैसे लिखने का तो मैं लिख दूंगा। ये जो है सॉलिड में होता, ये लिक्विड में होता, ये जो है एक्वस में होता, एक्वस स्टेट क्या होता है वो भी बताऊंगा, ठीक है। किसी भी चीज को, किसी भी सब्सटेंस को, किसी भी पदार्थ को जल में घुला दो, पूरी तरह से वो घुल जाए, तो वह वाला जो विलयन होता है उस विलयन को एक्वस विलयन कहते हैं, एक्वस सॉल्यूशन यानी एक्वस विलयन। अब देखिए क्या है, P B N O three लिए, इसका रिएक्शन पोटासियम आयोडाइड के साथ करा दिए। तो यहाँ पर क्या होता है बच्चों कि यहाँ पर P B I two lead iodide बनता है, जो कि एक येलो कलर का, येलो कलर का पीपीटी बनाता है, प्रेसिपिटेट बनाता है, यानी अवक्षेप बनाता है। किस कलर का? पीला कलर का, पीला कलर का अवक्षेप बना के हमको देता है। यहाँ पर क्या होता है, पीला कलर का अवक्षेप बनता है। तो समझ जाते कि भाई यहाँ पर पीला कलर का अवक्षेप बना। चूंकि एक, चूंकि एक बात मैं आपको बता दूं, P B N O three जो है ना कलरलेस होता है, रंगहीन होता है, इसमें कोई रंग नहीं होता। जैसे ही पोटासियम आयोडाइड मिलाते हैं उसमें के आई पोटासियम आयोडाइड, तुरंत वो जो है पी बी आई टू बनाता है, यानी पीला रंग का अवक्षेप बन जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है रंग में परिवर्तन वाला का एग्जाम्पल बन जाएगा। दूसरा जो है अवक्षेप का बनना वाला भी एग्जाम्पल हो जाएगा, यानी अवक्षेप भी बन रहा है। तो पी बी आई टू एक अवक्षेप होता है, पीला कलर का एक ठोस पदार्थ बन जाता है उस विलयन के अंदर, तो वही अवक्षेप बनता है। तो हम समझ जाते हैं अरे भैया ये भी एक रासायनिक अभिक्रिया का ही गुण है। तो समझिए इस बात को, लिख लीजिए। तो लास्ट हम देखते हैं बच्चों क्या है, अवस्था में बदलाव। अगर अवस्था में भी बदलाव हो जाए तो समझ जाइए कि आप रासायनिक अभिक्रिया यहाँ पर हुआ है। जैसे कि एच टू है, एच टू जानते हैं गैस में होता है, ऑक्सीजन भी गैस में होता है, और यहाँ पे वाटर बनता है वो लिक्विड में होता है। तो देखिए हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस में था, और जो इसका प्रोडक्ट बना है, प्रतिफल बना है, वो लिक्विड अवस्था में है, यानी द्रव अवस्था में आ गया। तो यहाँ भी एक रासायनिक अभिक्रिया हुआ है। बहुत सारे एग्जाम्पल है बच्चों। देखिए कार्बन है, और कार्बन जानते ही सॉलिड में होता है, और ऑक्सीजन जो है वो गैस में होता है। यहाँ पर सी ओ टू बन गया, ये गैस में हो गया, अवस्था में बदलाव हो रहा है, ठीक है। तो ये एक रासायनिक अभिक्रिया होता है। बहुत सारा एग्जाम्पल है, कितना लें आप, जैसे देखिए सी ए सी ओ थ्री, ठीक है बच्चों। ये देखिए इसको अगर हम उष्मा देंगे, हीट करेंगे तो बनेगा सी ए ओ प्लस में सी ओ टू। ये देखिए सॉलिड ठोस अवस्था में था, ये भी सॉलिड में बना, लेकिन यहाँ पर गैसियस, गैस में भी तो बना, तो ये भी एक रासायनिक अभिक्रिया होता है बच्चों। तो ये सारा बात I think आप लिख ले तो बेस्ट रहेगा, लिख लीजिए। चलिए तो I think ये सारा बात आपको समझ में आ रहा होगा। तो आज का क्लास कैसा रहा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत हो तो ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में। और हाँ, बहुत जल्दी हम ऑब्जेक्टिव सीरीज़ ला रहे हैं आप लोगों के लिए, चाहे वो कोई सा भी चैप्टर हो, चाहे वो कोई सा भी सब्जेक्ट हो, सारा सब्जेक्ट्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में कराऊंगा, पर चैप्टर से 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कराऊंगा, ठीक है। तो बहुत जल्दी ला रहा हूं मैं ऑब्जेक्टिव सीरीज। और हाँ, ये जो मैं बिहार बोर्ड को क्लास करा रहा हूँ, ये अपने दोस्तों को भी ज़रूर बताएं, ठीक है। और जो वीडियोज़ रहता है वो शेयर कीजिए, क्योंकि बिहार बोर्ड के बच्चे मेरे बारे में नहीं जानते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, पढ़ाई करते रहिए बच्चों, ऑल the very best.